गुड मॉर्निंग विद्यार्थी मित्रों, karnavati vidhyavihar में आप सभी का स्वागत है। कक्षा 10 विषय सामाजिक विज्ञान, जिसमें पाठ 19 मानव विकास। परिवर्तन संसार का नियम है। परिवर्तन क्या है? यह संसार का नियम है। एक शिशु धीरे-धीरे वयस्क मानस के रूप में विकसित होता है। एक बच्चा धीरे-धीरे वह बड़ा होकर एक मानव के रूप में विकसित होता है, उसका विकास होता है। मानव आदि मानव अवस्था में से वर्तमान जटिल समाज व्यवस्था के रूप में विकसित हुआ है। पहले के जो आदि मानव थे और आज के मानव अपनी वर्तमान जटिल समाज व्यवस्था के रूप में उनका विकास हुआ है। सामाजिक व्यवस्था और आर्थिक व्यवस्था का भी विभिन्न स्वरूप में विकास हुआ है, दोनों में काफ़ी विकास हुआ है। आर्थिक उत्पादन और उपयोग, आय, व्यय और लाभ हानि का हिसाब बनाने के लिए शुरू हुआ अर्थशास्त्र पिछले 60 से 70 वर्षों से भौतिक सुख सुविधा और मानव विकास का शास्त्र बनने लगा है। विश्व के अनेक देशों के लोगों के जीवन की गुणवत्ता में काफ़ी अंतर पाया जाता है, यानी काफ़ी अंतर देखने को मिलता है। दो देशों के बीच ही नहीं अपितु देश के दो क्षेत्रों के बीच भी अंतर पाया जाता है। जीवन की गुणवत्ता सुधारने के अन्न के लिए अन्न, वस्त्र और आवास जैसी मूलभूत आवश्यकताओं को संतुष्ट करना जरूरी है। इसके बाद शिक्षण, स्वास्थ्य, मनोरंजन आदि आवश्यकताएं उत्पन्न होती है। इस प्रकरण में हम मानव विकास अर्थात क्या और मानव विकास अंक में भारत की स्थिति क्या है आदि बातों का हम अध्ययन करेंगे, यानी कि जानकारी प्राप्त करेंगे। अब है मानव विकास का अर्थ। इस शब्द का उपयोग प्रसार माध्यमों, राजनेताओं, विविध संस्थाओं और सरकारों द्वारा बार-बार किया जाता है, यानी बार-बार बताया जाता है। मानव विकास शब्द समूह मानव क्षमताओं का विस्तरण, पसंदगी की व्यापकता, स्वतंत्रता का विकास और मानव अधिकारों के लागू होने के अर्थ में उपयोग होता है। मानव विकास केवल शिक्षण, स्वास्थ्य, पोषण और संसाधनों के नियंत्रण से कुछ अधिक बातों का संकेत भी करता है। मानव विकास मनुष्य की आकांक्षाओं और आवश्यक हो ऐसी जीवन निर्वाह की सुविधाओं के विस्तार करने की प्रक्रिया है। मानव विकास विकास की दिशा में मानव केंद्रित अभिगम है, यानी कि मानव के द्वारा केंद्रित एक अभिगम है। मानव विकास का उद्देश्य प्रत्येक के लिए जीवन की एक समान परिस्थिति खड़ी करना है, जिससे लोग अपनी प्रतिभा के अनुसार सार्थक और सृजनात्मक जीवन जी सके। प्रारंभ में आर्थिक विकास को ही मानव विकास के रूप में मापा जाता है।
जिस देश की प्रति व्यक्ति आय अधिक, उस देश का मानव विकास अधिक, यही मापदंड माना जाता है। जिसके कारण प्रत्येक देश में अपनी कुल राष्ट्रीय उत्पादन पर ध्यान केंद्रित किया। आर्थिक विकास होने पर भी लोगों के जीवन स्तर में कोई खास परिवर्तन नहीं आया। प्रति व्यक्ति आय बढ़ने पर भी लोगों के जीवन स्तर या सुख सुविधा या व्यापक प्रभाव नहीं हुआ, यानी कि इस पर भी कोई प्रभाव नहीं पड़ा। इस प्रकार मात्र आर्थिक विकास से ही मानव विकास नहीं हो सकता। मात्र आय नहीं, परंतु आय का उपयोग किस तरह करना उस पर मानव विकास निर्भर करता है, यानी कि आधारित है। मानव विकास के चार स्तंभ हैं: समानता, स्थिरता, उत्पादकता और सशक्तिकरण। मानव विकास अर्थात मनुष्य को अपनी रुचि, रस, क्षमता, बुद्धि क्षमता के अनुसार सफल और सृजनात्मक जीवन जीने में सहायक बने। मानव क्षमताओं का निर्माण हो, समानता प्राप्त हो, विविध क्षेत्रों में पसंदगी का क्षेत्र बढ़े। मानव स्वस्थ स्वस्थ स्वास्थ्यवर्धक, स्वस्थ और दीर्घायु हो। सूचना और शिक्षण द्वारा ज्ञान प्राप्त करे। आर्थिक उपार्जन के अवसर प्राप्त हो। ऊँचे जीवन स्तर के लिए प्राकृतिक संसाधन समान रूप से प्राप्त हो। गुणवत्तायुक्त जीवन शैली प्राप्त हो। गंदगी का योग्य निकाल हो और स्वास्थ्य संबंधी परिस्थिति सुधरे। व्यक्तिगत और सामाजिक सुरक्षा प्राप्त हो। मानव अधिकारों का उपयोग करें। ऐसे सभी अवसरों का सर्जन और विस्तार के साथ मानव विकास का संबंध है। इस तरह मात्र आर्थिक नहीं, परंतु मानव जीवन की सुख शांति, आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक और सामाजिक पक्षों का इसमें समावेश होता है। विकासशील देशों में नवीन सुधार के प्रति उदासीनता या घृणा, निम्न आकांक्षा, निरक्षरता, साहस वृत्ति का अभाव, वहम, अंधश्रद्धा, संकुचित मानसिकता, रूढ़िवादिता, पुराने रीति रिवाजों के उपरांत भौतिक और प्राकृतिक संसाधनों का अपर्याप्त उपयोग आदि के कारण आर्थिक विकास और अंत में सामाजिक विकास नहीं सिद्ध किया जा सका। अब है मानव विकास अंक। मानव विकास अंक की विभावना नोबेल पुरस्कार विजेता भारतीय मूल के अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन ने व्यक्त की थी। इस संदर्भ में प्रथम मानव विकास लेख 1990 में प्रकाशित किया गया था।
जो प्रथम मानव विकास लेख था, कब प्रकाशित किया गया था? 1990 में। तब से इस क्षेत्र में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम द्वारा प्रतिवर्ष मानव विकास लेख प्रस्तुत किया जाता है, जिसमें विभिन्न देशों के विकास के विभिन्न निर्देशकों के आधार पर एक वैश्विक विश्लेषण पेश किया जाता है, जिसमें विभिन्न देशों के विकास के विभिन्न निर्देशों के आधार पर एक वैश्विक विश्लेषण पेश किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा प्रकाशित हुए प्रथम मानव विकास लेख में मानव विकास अंक की संकल्पना प्रस्तुत हुई थी, जिसमें मानव विकास अंक में तीन निर्देशों का संयुक्त रूप से उपयोग किया जाता था। पहला है औसत आयु यानी कि स्वास्थ्य, दूसरा है शिक्षण संपादन यानी कि ज्ञान, और तीसरा है जीवन स्तर यानी कि प्रति व्यक्ति आय। इन तीनों निर्देशकों के संयुक्त अंक के आधार पर किसी एक देश के मानव विकास का अंक निश्चित किया जाता था। यूएनडीपी द्वारा मानव विकास लेख के लिए मानव विकास अंक की गणना के लिए वर्ष 2009 तक ऊपर के तीन निर्देशकों का उपयोग किया जाता था। इसके लिए 2010 से नीचे दिए अनुसार नवीनी विधि का उपयोग किया जाता है, यानी कि नवी विधि का उपयोग किया जाता है, जिसमें पहला है अपेक्षित आयु अंक यानी कि औसत आयु। स्वस्थ और दीर्घायु के मापन के लिए बालक के जन्म के समय से वह कितने वर्ष तक जीवित रह सकता है, ऐसी अपेक्षा को अपेक्षित आयु के रूप में पहचाना जाता है। अपेक्षित आयु किसे कहा जाता है कि स्वस्थ और दीर्घायु के मापन के लिए एक बालक का जब जन्म होता है, उसके जन्म से ही वो कितने वर्ष तक जीवित रह सकता है, ऐसी अपेक्षा करना यानी कि अपेक्षित आयु के रूप में पहचाना जाता है, जिसमें अधिकतम तिरासी पॉइंट छः वर्ष और न्यूनतम बीस वर्ष निर्धारित की गई है। मानव विकास लेख 2015 में भारत की अपेक्षित आयु अंक अड़सठ वर्ष है। दूसरा है शिक्षण अंक यानी कि शिक्षण संपादन, जिसमें निम्नानुसार दो उप निर्देशक है, जिसमें पहला है विद्यालय औसत वर्ष 25 वर्ष के वयस्क व्यक्ति द्वारा विद्यालय में बिताए गए वर्ष, जिसमें उच्चतम 13.3 वर्ष और न्यूनतम शून्य वर्ष निर्धारित किए गए हैं, जिसमें मानव विकास लेख 2015 के अनुसार भारत के विद्यालय औसत वर्ष 5.4 वर्ष है। दूसरा है अपेक्षित विद्यालय वर्ष।
पाँच वर्ष का बालक अपने जीवन के कितने वर्ष विद्यालय में बिताता है? वे वर्ष। इसमें उच्चतम 18 वर्ष और न्यूनतम शून्य वर्ष निश्चित किए गए हैं, जिसमें भारत की अपेक्षित विद्यालय अंक 11.7 वर्ष है। तीसरा है आय अंक यानी कि जीवन स्तर। जीवन निर्वाह के मापन के लिए प्रति व्यक्ति कुल घरेलू उत्पादन को प्रति व्यक्ति कुल राष्ट्रीय आय के साथ प्रतिस्थापित किया जाता है। मानव विकास लेख 2015 में भारत की प्रति व्यक्ति कुल राष्ट्रीय आय पाँच हजार चार सौ सत्तावन डॉलर और प्रति व्यक्ति कुल घरेलू उत्पादन पाँच हजार दो सौ अड़तीस डॉलर है। प्रति आय, प्रति व्यक्ति आय की गणना के लिए उस देश की आय को अमेरिका के चलन मूल्य में गिना जाता है, जिसे समक्रय शक्ति के रूप में हम पहचान सकते हैं या पहचाना जाता है। इतना जानना अच्छा लगेगा। मानव विकास अंक की गणना करने के लिए प्रत्येक मापदंड का अधिकतम और न्यूनतम मूल्य निश्चित किया जाता है। प्रत्येक अंक की सूत्र के अनुसार गणना की जाती है, जिसके आधार पर मानव विकास अंक मिलता है, जिसका मूल्य जीरो से एक बीच होता है। किसी देश के लिए मानव विकास अंक अधिकतम एक मूल्य तक पहुँचने का अंतर सूचित करता है। यह अंतर देश देश के बीच मानव विकास की तुलना करने में उपयोगी सिद्ध होता है। अब है मानव विकास रिपोर्ट। यूएनडीपी द्वारा वर्ष 1990 से प्रति वर्ष मानव विकास लेख प्रस्तुत किया जाता है। मानव विकास लेख वर्ष 2015 में समाविष्ट 188 देशों को उनके मानव विकास अंक एचडीआई मूल्य के आधार पर नीचे की सारणी के अनुसार चार विभागों में विभाजित किया गया है, जिसमें नॉर्वे प्रथम स्थान पर है, दूसरे क्रम पर ऑस्ट्रेलिया और स्विट्जरलैंड तीसरे क्रम पर है। एशियाई देश सिंगापुर ग्यारहवें क्रम पर है। भारत 0.609 मानव विकास अंक के साथ 128 देशों में से 130वें स्थान पर है, इसीलिए वह मध्यम मानव विकास वाले देशों की श्रेणी में शामिल है। इस लेख में सबसे नीचे के 128वें क्रम पर नाइजर है। मानव विकास रिपोर्ट में मानव विकास अंक के आधार पर देशों का वर्गीकरण, जिसको आप एक बार पढ़ लेना।
भारत का मानव विकास अंक वर्ष 1990 में 0.428, वर्ष 2000 में 0.496, वर्ष 2010 में 0.586, वर्ष 2014 में 0.604 था और वर्ष 2015 में 0.609 हुआ था। इस प्रकार क्रमशः सुधार हो रहा है। भारत के पड़ोसी देशों में श्रीलंका, चीन, मालदीव की स्थिति भारत से अधिक अच्छी है और वे मानव विकास अंक में भारत के ऊपर के क्रम पर है। भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान, म्यांमार और अफगानिस्तान ये देश भारत के नीचे के क्रम पर है। मानव विकास के समक्ष चुनौतियाँ। मानव विकास रिपोर्ट में प्रथम पाँच देशों की तुलना करने पर पता चलता है कि भारत को सभी निर्देशक स्वास्थ्य, शिक्षण और आय के क्षेत्र में अनेक मंजिल तय करना बाकी है। मानव विकास का देश के निर्जीव भौतिक साधनों के साथ नहीं अपितु सजीव मानव संपदा के विकास के साथ सीधा संबंध है। मानव विकास अंक में मानव विकास की प्रगति में बाधक जो चुनौतियाँ दर्शाई गई है, जिन पर विशेष बल दिया गया, दिया जा रहा है, उनमें स्वास्थ्य, लैंगिक समानता और महिला सशक्तिकरण है। इसके आगे का हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।